शेरगाटी अनुमंडल के देवरिया गाउं में बुधवार की शाम एक महिला और उसके परिवार वालों की निर्मम पिटाई की घटना को लेकर पुलिस ने कड़ा एक्शन लिया है। गुरुआ के थानेदार दिवाकर विश्व कर्मा ने जानकारी दी है कि इस कांड के सिलसिले में घटना के तुरंत बाद एफायार दर्ज कर दो नामजद अभियुक्तों करमशह आशीश रंजन उर्फ गमंडिया और मनीश को गिरफतार कर लिया गया है। उसे अर्ध नगन कर देने तथा उसकी पुत्री के साथ भी अशलील हरकतें करने का आरोप है। इससे पुर्व 35 साल की महिला की वहशी तरीके से की जाने वाली पिटाई का वीडियो वाइरल होने के बाद सोशल मीडिया पर भी परतिकिरियाओं का सिलसिला बना हुआ था। इस बीच परतिमा कुमारी नामक पिलित महिला को गुरुवा के प्रात्मिक स्वास्त केंदर से गंभीर इस्थिती में गया के मगद मेडिकल कॉलेज अस्पताल रिफर किया गया है। रिपोर्ट की परतिक्षा की जा रही है। रीड की हड़ी में भी चोट है। पैठा जाली है। तोने से घीच के दुवारे पर पैठागी से घीच के आखे है। अगमोर लगने लट्ष यठ रही था। इस यहां कहीं कहीं कैसी बुलाविती। आप्थे कारे लग कुछा का है ना। संभाविला। कौन मारा। मनीश राव। मनीश राव। मनीश राव। मनीश राव। यह क्या नाम है आपका। पतिमा कुमारी। कहा घार है आपका। कौन पर खंडा है। बुरू राव।